हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel the secret of investing में। दोस्तों, आप लोगों ने देखा पिछले एक साल में मार्केट में बहुत ही गजब की तेजी हम लोगों को देखने को मिल चुकी है। निफ्टी फिफ्टी हो, निफ्टी मिड कैप हो, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी हो, लार्ज कैप स्टॉक्स हो, स्मॉल कैप स्टॉक्स हो, सारे ही स्टॉक्स ने बहुत ही बेहतरीन रिटर्न ऑलरेडी प्रोवाइड करा के दिखा दिए हैं। तो ऐसे में हम लोगों को बहुत ही ध्यान से इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्योंकि सारे के सारे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुके हैं। आज इस वीडियो में एक ऐसे स्टॉक के बारे में हम लोग बातचीत करने वाले हैं जो अभी भी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी इस स्टॉक में आपको लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकती है। शॉर्ट टर्म में भी आपको काफ़ी बढ़िया मुनाफा ये कंपनी आपको दिखाती हुई नजर आएगी। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें स्टॉक की प्राइस की, तो आप लोग देखेंगे थ्री फाइव फाइव सिक्स के आसपास इसका स्टॉक का प्राइस चल रहा है। आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो लगभग ढाई परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिलेगी। नब्बे पॉइंट की गिरावट आज के दिन ही आपको इस स्टॉक में दर्ज होती हुई नजर आई है। अगर हम लोग बात करें पाँच दिन के रिटर्न की, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा पाँच दिन में लगभग सात परसेंट की गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिली है। अगर हम लोग बात करें छः महीने की रिटर्न की, तो छः महीने में ये स्टॉक लगभग दुगना कर हो चुका है। एक सौ चार परसेंट की तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल चुकी है। अगर हम लोग दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो एक सौ तेरह परसेंट के रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। अगर एक साल की रिटर्न की बात करें तो लगभग डेढ़ सौ परसेंट की तेजी इस स्टॉक ने ऑलरेडी अपने इन्वेस्टर को प्रोवाइड करा के दिखा दी है। लगभग चौदह सौ अट्ठाईस रुपये के आसपास का स्टॉक हुआ करता था ये अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार बीस को, और वहां से आप लोग देख सकते हैं तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन के आसपास ये स्टॉक ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मतलब कि कहने का मतलब यह है कि लॉन्ग टर्म में आप लोगों को ये स्टॉक बहुत ही बढ़िया मुनाफा कमा के दिखा सकता है। मैक्स रिटर्न देखें तो आप लोग देखेंगे दो हज़ार पंद्रह में सेवन थर्टी फाइव के आसपास ये स्टॉक ट्रेड होता था, वहां से तीन हज़ार पाँच सौ छप्पन में आ चुका है मात्र छः साल के अंदर आप लोग बोल सकते हैं, और बल्कि पाँच साल में, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा चार दिसंबर दो हज़ार पंद्रह के आसपास आपको ये स्टॉक लिस्ट होता हुआ नजर आया था। तो काफ़ी बढ़िया मोमेंटम पिछले कई सालों में इस स्टॉक ने दिखाया है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक तो आपको जरूर होल्ड करके रखना चाहिए। अगर हम लोग बात करें कंपनी के फंडामेंटल की, तो आप लोग देखेंगे सबसे पहले कि एफ I Is की और डी I Is की बहुत ही शानदार बाइंग इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। सितंबर दो हज़ार अठारह में आप लोग देखेंगे one point seven eight percent का स्टेक होल्ड करते थे एफ I Is और D I Is only one point four two percent का स्टेक होल्ड करते थे। जून दो हज़ार इक्कीस में four point eight one percent का स्टेक होल्ड करने लगे हैं एफ I Is और six point four four percent का स्टेक होल्ड करने लगे हैं डी I Is। और लास्ट क्वार्टर से भी आप लोगों को बाइंग ही नजर आती हुई दिखाई देगी एफ I Is की तरफ से भी और as well as D I Is की तरफ से भी आपको अच्छी खासी खरीदारी भी देखने को मिलेगी। वहीं पे आप लोगों को एक और चीज़ देखने को मिलेगी कि प्रमोटर ने भी इसके स्टेक अपने स्टेक के बढ़ाया है। तो ये तीनों के तीनों चीज़ें आपको देखने को मिलने मिल सकती हैं कि आने वाले टाइम में ये स्टॉक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। तभी प्रमोटर खुद भी अपने स्टॉक उठा रहा है, एफ I Is और डी I Is दोनों ही बहुत अच्छी तरीके से बाइंग करने में लगे हुए हैं। कंपनी पे अगर हम लोग डेप्थ की बात करें तो आप लोग देखेंगे बोरोइंग एक सौ एक करोड़ के आसपास की आपको बोरोइंग देखने को मिलेगी। और वहीं अगर हम लोग रिजर्व चेक करें तो आप लोग को देखने को मिलेगा एक हज़ार चार करोड़ के आसपास कंपनी के पास रिजर्व है। तो कंपनी कभी भी चाहे तो अपना पूरा का पूरा डेप्थ पे आउट कर सकती है और डेप्थ फ्री हो सकती है। वहीं पे अगर हम लोग बात करें पास्ट ईयर परफॉर्मेंस की, तो कंपनी आप लोग देख सकते हैं पिछले दस सालों से लगातार बयालीस परसेंट के सी ए जी आर से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, ग्रोथ दिखा रही है। अगर हम लोग बात करें पिछले पाँच साल की, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कंपनी लगातार चालीस परसेंट के सी ए जी आर से आपको प्रॉफिट में ग्रोथ दिखाती हुई नजर आ रही है। ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में भी तिरासी परसेंट के ग्रोथ कंपनी ने पिछले क्वार्टर से देखने को मिली है। पिछले पाँच सालों से स्टॉक ने इकतालीस परसेंट के सी ए जी आर से अपने इन्वेस्टर को रिटर्न डिलीवर करके दिखाए हैं। एक साल में एक सौ साठ परसेंट की गजब की तेजी भी दिखाई है। रिटर्न ऑन इक्विटी पे नजर डाल सकते हैं, लगातार तीस से इकतीस परसेंट की मेंटेन करके रखी हुई है पिछले पाँच साल दस सालों से। बहुत ही बेहतरीन चीज़ जो होती है अपनी कंटिन्यूटी को मेंटेन करना, वो इस कंपनी ने करके दिखाया है। दो हज़ार दस में कंपनी चार करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर पाती थी, जो कि अब दो सौ तिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट लास्ट ईयर कंपनी ने जनरेट किया दो हज़ार इक्कीस में। मतलब कि मैसिव जंप पिछले दस ग्यारह सालों में कंपनी ने दिखा दिया है ग्रोथ में, जिसके चलते आप लोगों को ये स्टॉक आने वाले टाइम में भी बहुत बढ़िया मुनाफा कमा के दिखा सकता है। यहाँ पे किस स्टॉक की बात हो रही है, बात हो रही है lux industry लिमिटेड की। जरूर दोस्तों आप लोगों ने इसका नाम कहीं ना कहीं सुना होगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं इस कंपनी के द्वारा। आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे ब्रांड हैं, चाहे आप लोग देख सकते हैं लक्स कोजी, ऑन, जेनेक्स, लायरा। लायरा बहुत बड़ा लेडीज़ का ब्रांड आपको देखने को मिलता है, लेडीज़ के प्रोडक्ट बनाता है। उसके बाद भी आप लोगों को ये सारे बड़ी बड़ी कंपनियां lux industry की तरफ से देखने को मिलती हैं। कहीं ना कहीं आप लोगों ने इन सारी जो ब्रांड हैं इनके नाम सुने होंगे। तो बहुत ही बेहतरीन कंपनी आपको देखने को मिलती है, बहुत पुरानी कंपनी है। मेन, वुमेन और किड्स के जो हम लोग बोल सकते हैं कपड़े होते हैं वो बनाती है। और आप लोग समझ सकते हैं बहुत ही बेहतरीन कामकाज इनका आने वाले टाइम में चलता हुआ दिखाई दे सकता है। मार्केट कैप आपको देखने को मिलेगा लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास टच होता हुआ नजर आएगा। तो हम लोग एक तरीके से बोल सकते हैं कंपनी मिड कैप में टर्न होती हुई आपको देखने को मिल सकती है। कंपनी का हाई देख सकते हैं चार हज़ार पाँच सौ के आसपास का देखने को मिल चुका है। वहाँ से ये कंपनी अभी बहुत नीचे ट्रेड होती हुई नजर आ रही है, लगभग तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये के आसपास। तो अभी भी कंपनी का प्राइस बहुत ही कम है। आप लोग ज़रूर इस स्टॉक को ले सकते हैं पोर्टफोलियो में और लंबे समय के लिए होल्ड करेंगे तो डेफिनेटली आप लोग का पैसा बना के दिखा सकता है ये स्टॉक काफ़ी अच्छी तरीके से। स्टॉक का पी थर्टी एट पॉइंट five के आसपास देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम लोग इस सेक्टर के दूसरे स्टॉक्स को देखें तो आप लोगों को उनका पी बहुत ही नीचे के लेवल पर ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा। जैसे कि देख सकते हैं रूबी मिल्स का, लॉयल टेक्सटाइल का आप लोग देख सकते हैं, जे सी टी का सतहत्तर है, थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन lux industry अपने सेक्टर में बहुत बड़ी कंपनी है और लगातार काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रही है, जिसके चलते इसका पी हमेशा थोड़ा सा बाकी स्टॉक से ज़्यादा आपको देखने को मिलता है। तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, आप लोगों को डेफिनेटली इस स्टॉक को लेना चाहिए, लंबे समय के लिए होल्ड करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन कंपनी है। कोई भी नेगेटिव सिग्नल आपको देखने को नहीं मिलेगा। स्ट्रेंथ बुक देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। मैंने सब कुछ बता दिया ऑलरेडी आपके वीडियो में।
तो इस stock को अपनी नज़र में रखिए, वॉच लिस्ट में रखिए, मौका मिले और गिरे तो आप लोग ज़रूर अपने पोर्टफोलियो में ऐड करिए। पोर्टफोलियो में ऐड करने से पहले अपने एनालिस्ट से राय एक बार जरूर ले लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही स्टॉक्स के साथ जिसमें आप लोग का मुनाफा काफ़ी अच्छा हो। तब तक के लिए बाय बाय।